Hello my lovely bakers, welcome back to my channel Taramadhu Diaries. तो फ्रेंड्स, आज कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग सा मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। कुछ दिनों पहले मैंने अपने चैनल पर, लगभग दो वीक पहले मैंने अपने चैनल पर ना एक स्पेसर केक की वीडियो डाली थी, जिसमें मैं एक स्पेसर स्टैंड लेकर के आई थी और उसकी पूरी कॉस्टिंग, उसको मैंने रेंट पर किसी पार्टी के लिए बनाया था और बहुत ही सुंदर केक बना था, पिंक और व्हाइट के कॉम्बिनेशन में, फ्लावर्स वाली डेकोरेशन की थी, थोड़ी शेडेड वाली, और काफी लोगों ने उसे पसंद किया। तो मैंने फिर से एक और केक बनाया था। एक्चुअली उसी वीडियो को देखकर किसी ने मुझे ऑर्डर दिया, तो मैंने फिर से वो केक बनाया था और वो वीडियो भी काफी अच्छा लोगों को लगा, मतलब ये नया एक ट्रेंडिंग चीज थी, तो मैंने वो बनाया। देखिए, मेरा काम है यूट्यूब पर अपनी चीजें शेयर करना, बनाना, आप लोगों को सिखाना, और आप लोग उनमें से बहुत सारे लोग सीखते भी हैं, ट्राई भी करते हैं, जिन लोगों के पास वो सामान अवेलेबल हो जाता है और बनाते भी हैं। और देखिए, अगर कोई नई चीज मुझे पता लगती है तो मेरा तो काम है आप लोगों को बताना, सो that evenly सब में ये चीज चली जाए और आप लोग भी अपनी इससे सेलिंग बढ़ाएं, अपने कस्टमर्स को नई नई चीजें बना कर दें, जिससे कि आपको भी प्रॉफिट हो, क्योंकि आजकल जमाना ही डिजाइनर और ट्रेंडिंग का है। तो कुछ नया देंगे तभी चार लोगों के पास जाकर आठ लोग हमारे पास लौट के आएंगे। तो बस उसी फिराक में, उसी उधेड़ बुन में मैं लगी रहती हूँ। कभी मार्केट में कुछ नया मिल जाता है तो भले महंगा मिल रहा हो, खरीदना पड़ता है ताकि आपके साथ शेयर कर सके कि भाई ये नई चीज है और आप लोग ट्राई करिए, ये बहुत अच्छी चीज है। क्योंकि एक होम बेकर की कोशिश यही होती है अपने कस्टमर को हर बार कुछ नया देना। आप लोग भी यही ट्राई करते हैं ना। तो इसी फिराक में फ्रेंड्स हम लोग वीडियोस बनाते हैं, यूट्यूब पर काम करते हैं। तो ऐसे ही बीच में ना कुछ एक डेढ़ महीने पहले मुझ पर बहुत बड़े-बड़े इल्जाम लगाए थे किसी चैनल ने, बहुत ही रेप्यूटेड चैनल है, बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर है उसके, क्योंकि उन्होंने मुझ पर यही एलिगेशन लगाया था कि बहुत कम सब्सक्राइबर उसके हैं और वो डिजाइन कॉपी करती है। तो वो तो काफी रेप्यूटेड चैनल है। तो फिर जब उसने मुझ पर ये इल्जाम लगाए कि आप मेरी वीडियोस को के डिजाइन ले के बनाती हैं और ये करती हैं वो करती हैं, फलाना ढिमकाना, और मैं इस चैनल पर अपने गुणगान गाती हूँ, ऐसे बहुत सारे एलिगेशंस लगाए। उनका जवाब मैंने देना जरूरी ही नहीं समझा, because ऐसी चीजों को मैं बॉदर ही नहीं करती, क्योंकि उतने टाइम में मैं कुछ अपना अच्छा कर लूंगी और आपके साथ शेयर कर लूंगी। क्लासेस होती हैं, दो दो चैनल का काम होता है, तो बॉदर ही नहीं करती इन सब चीजों से। खैर, उन्होंने जितनी अपनी मेहनत की, जहां जहां उन्होंने ये कर सकती थी, लोगों को भड़का सकती थी, खूब काम किया। लेकिन आज मैंने जो अपना स्पेसर केक बनाया था ना, वही video, same title, same thumbnail, same design and same description. Friends, जब मैंने वो केक डाला था ना तो अवतार मूवी आ रही थी, तो मैंने टाइटल में ऐसे ही अवतार लिख दिया था कि लोग सर्च करेंगे अवतार, तो हो सकता है मेरा ये जो वीडियो है वो सर्च में आ जाए। तो आज सेम टाइटल, मतलब मैंने अवतार लिखा था तो उनके भी टाइटल में अवतार लिखा हुआ है, को पूरा का पूरा एज इट इज उतार करके उन्होंने वीडियो बनाई है। तो मैं ये नहीं कहूंगी कि आपने मेरा डिजाइन कॉपी कर दिया और आपने ये कर दिया वो कर दिया, क्योंकि ये काम आपका है, मेरा तो है नहीं। मैं तो हूं ही यहाँ सिखाने के लिए, चाहे वो छोटा आदमी सीखे, चाहे वो आप जैसा रेप्यूटेड चैनल वाला सीखे, मेरा काम तो है सिखाना, क्योंकि सिखाने में कोई एज, गुरु या छोटे सब्सक्राइबर या बड़े सब्सक्राइबर का कोई मानना नहीं होता।
एक हज़ार सब्सक्राइबर वाला भी फ्रेंड्स कभी कभी कुछ ऐसा सिखा देता है कि उसकी चीज़ फिर वायरल होती है और लोग उसको देखते हैं। तो ऐसी बात नहीं है। तो मेरा पॉइंट इज़ ये है कि जब उन्होंने मुझ पर ऐसे एलिगेशंस लगाए थे और मैं यही बोलती रही कि मेरा काम है चीज़ को रिक्रिएट करना तो मैंने उस तरीके से बनाया है, ऐसा कुछ मैंने आपका एज इट इज नहीं उठाया है। तो आज फिर उन्होंने ये काम क्यों किया? तो मैं तो अब यही सोच रही हूँ फ्रेंड्स, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि उन्होंने मेरा डिज़ाइन कॉपी कर लिया और ये कर लिया और मेरा जैसा एज इट इज उतार दिया। मुझे तो बल्कि आज बहुत प्राउड फील हो रहा है कि उनको इतना मेरा काम पसंद आया कि आज उन्होंने अपने चैनल पर एज इट इज वो ऐसे ही उतार दिया। तो देखिए, ज़्यादा सब्सक्राइबर वाले भी कम सब्सक्राइबर वालों का काम उठाते हैं। तो मैं आज ये वीडियो बना भी नहीं रही थी, बट दिल में ये आई कि भाई कल ये इतने इल्ज़ाम मुझ पर लगा रही थी और आज ये खुद जब ये काम कर रही हैं तब क्या हुआ। अब या तो वो ये बोलेंगे कि आपको ये फील कराना था कि जब आप किसी का रिक्रिएट करते हो तो कैसा लगता है, तो चलिए यही फील करा दीजिए, बट करा तो आपने भी वही रिक्रिएट ही, तो फिर इससे मुकरना क्यों, क्यों दूसरों पे इल्जाम लगाना कि आप ये करते हैं वो करते हो। मैंने जब भी कहा था फ्रेंड, जब कोई एक उंगली आपके ऊपर उठाता है ना तो चार उंगली वो खुद के ऊपर उठा रहा होता है। तो ये जो आज उन्होंने किया है ना, ये चार उंगली आज उनके ऊपर खुद उठी है। और अब वो जो मेरे को बोल रहे थे, बहुत से उनके सब्सक्राइबर मुझे बोल रहे थे कि मैम ये तो उनको आपको ये देना चाहिए, क्रेडिट देना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, ये फलाना ढिमकाना। आज वो किधर है, कहाँ है आज वो? देखिए ना, आज दो वीक पहले जो मेरी वीडियो गई थी, same as it is with colour with combination, word to word, title, description, everything वैसे के वैसे उतरी है। तो आप लोगों को तो मुझे थैंक यू कहना चाहिए कि बड़े सब्सक्राइबर वालों को भी मैं आज कुछ सिखा रही हूँ। तो बड़ा ही प्राउड फील हुआ मुझे कि चलिए मेरे चैनल पर भी बड़े चैनल वालों की नजर है और वो लोग मेरा काम इतना पसंद और अप्रिशिएट करते हैं कि मेरे जैसा काम करने की अभी कोशिश कर। तो खैर ये तो चलता रहता है, मैं तो अपना काम ऐसे ही करती रहूंगी। अभी फिर से कुछ नया आपके लिए ला रही हूँ। और फॉन्डेंट केक्स के बारे में आ, मुझे नहीं लगता अभी इनमें से किसी चैनल ने आपको सिखाया है, लेकिन मैं ये चीज सीख कर आई हूँ और मैं आपको गारंटी से फॉन्डेंट केक्स में एक्सपर्ट बना दूंगी फ्रेंड्स। इसकी मैं ऑनलाइन क्लास भी लाने वाली हूँ जल्दी, फॉन्डेंट क्लासेस, क्योंकि अभी आगे ना टाइम ऐसे आने वाला है फ्रेंड्स कि हर चीज कस्टमाइज्ड होगी। मुझे ऐसा चाहिए, मुझे वैसा चाहिए, क्योंकि अभी आजकल मेरे आसपास ही इतने केक के ऑर्डर्स ऐसे आ रहे हैं कि हर चीज बारीकी से बताई जाती है, तो क्रीम से तो बनाना वो पॉसिबल ही नहीं होता है, तो फॉन्डेंट की मदद लेनी पड़ती है। और मैं आपको एक ब्रांडेड फॉन्डेंट भी बताऊंगी जिसका टेस्ट काफी अच्छा होता है। मैंने उस फॉन्डेंट को जब खाया ना तो मुझे यकीन नहीं हुआ ये फॉन्डेंट है, वो कुछ च्युइंगम जैसा लग रहा था, मतलब फ्लेवर वाला था, बबल गम फ्लेवर, ऐसे वाले फ्लेवर के फॉन्डेंट भी आ रहे हैं। तो अभी मैं थोड़ा उसके बारे में सर्वे कर लूँ, फिर उससे रिलेटेड आपके साथ वीडियोस खूब सारे शेयर करूंगी। और सर्दी में तो फॉन्डेंट का काम करना आसान होता है फ्रेंड्स, फटाफट ड्राई हो जाता है, स्टिक हो जाता है, पर गर्मियों में तो जो हालत खराब होती है फॉन्डेंट को काम करने में वो मुश्किल होती है, बट इसकी भी एक सुपर डुपर ट्रिक मैं आपको बताऊँगी। बट थोड़ा मॉइस्चर वाला मौसम हो जाए, गर्मी वाला, थोड़ा बरसात वाला, तो हर सीजन के हिसाब से फॉन्डेंट को कैसे यूज में लेना है वो सब आपको मैं तारा मधु की रसोई पर धीरे धीरे सब सिखाती रहूँगी। तो नया कुछ सीखना है, नया कुछ जानना है तो इसी तरीके से मेरे चैनल पर यूँ ही आते रहिएगा। और अभी नॉर्मली कहीं जा रही थी तो तुरंत जब ये दिखा ना तो मैंने कहा वाह, इल्जाम लगाने वाले आज खुद ही चालू हो गए। तो रहा नहीं गया और ट्राइपॉड उठा करके तुरंत मैंने जवाब दिया, क्योंकि मुझको बहुत एलिगेशंस लगाए थे फ्रेंड्स, एक एक मतलब वर्ड टू वर्ड मेरे ऊपर बोला गया था और अपने सारे सब्सक्राइबर्स के थ्रू पता नहीं कहाँ कहाँ से मुझ पर एलिगेशन लगाए थे। और यहाँ तक ये भी लगा था, जिसके बारे में मैंने बोला ही नहीं, कि मेरी 10 से 20 फेक आईडीज हैं और मैं गालियां लिखती हूँ और मैं पता नहीं क्या क्या बोल देती हूँ इन लोगों को। मेरे पास फ्रेंड्स यकीन मानिए केवल 3 आईडीज हैं, एक Taramadhu की रसोई, एक मेरा Taramadhu Diaries और एक मेरा चैनल है मेरी बेटी के नाम से, मेरे फोन में ही है, जिसमें वो अपनी पढ़ाई के यूट्यूब के वीडियोस देखती है। तो मैंने उसे बोला हुआ तो मेरी आईडी से मत देखा, तो एक आईडी उसने वो बना रखी है। और एक Taramadhu Diaries पर मैंने चैनल बनाना सिखाया था, तब बताई थी। इसके अलावा फ्रेंड्स यकीन मानिए मेरी कोई आईडी नहीं है, क्योंकि मेरे पास इतना ना टाइम है कि मैं ये सब कर सकूं। अपने फन टाइम में इंस्टाग्राम पे रील्स वगैरह बना लेती हूँ, थोड़ा बच्चों के संग मस्ती कर लेती हूँ, क्लासेस में थोड़ी टाइम स्पेंड करती हूँ, केक्स के ऑर्डर इतने आ जाते हैं और अपना काम करने में ही लाइफ चली जाती है। 3 बच्चे हैं, पढ़ाई, घर, इनमें ही। तो एलिगेशन लगाने वालों से हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि अब आप खुद भी यही राह पर चल रहे हैं तो दूसरों पर इल्जाम ना लगाएं। और ये भगवान देख रहा है, रिक्रिएशन मैंने किया था तो आप भी वही कर रहे हैं, तो आपने उस दिन मुझ पर इल्जाम क्यों लगाए थे? बस मेरा पॉइंट ये है। जो लोग समझदार हैं वो समझ गए हैं और जो नहीं समझदार हैं वो थोड़ा आगे तक जाके समझ जाएंगे कि मैं क्या बोल रही थी उस टाइम और अब क्या समझा रही हूँ। और फ्रेंड्स आज ना मैंने अपने चैनल पर, आज नहीं कल डाली है एक स्टैंडिंग डोरेमोन की केक की रेसिपी। एक्चुअली वो जो डोरेमोन केक है ना, मैंने पूरे यूट्यूब पर देखा कि मुझे किसी से हेल्प मिले कि मैं देखूं और उसको कुछ रिक्रिएट करूं, बट नहीं मिला। फिर मैंने एक पिंटरेस्ट पर फोटो देखी डोरेमोन की स्टैंडिंग की, तो वीडियो कहीं नहीं मिली। फिर मैंने उसको देख करके कैसे तैसे जुगाड़ करके डॉल सेट कर करके बनाया, उसकी वीडियो मैं शेयर कर चुकी हूँ। और वो बर्थडे में भी वैसे के वैसे रहा, बिल्कुल गिरा नहीं। तो जो होम बेकर्स है ना, बहुत सारे बोल रहे हैं यहाँ पर भी कि मैम हमें केक के ऑर्डर नहीं मिल रहे हैं, क्या करें। तो कुछ देखिए आधा केजी केक में भी कुछ इन्वेंशन करके दीजिए, कॉस्ट उतनी ही लीजिए जो आपके कस्टमर को देनी है, बट कुछ नया करके दीजिए, जहां जाएगा वो लोग देखेंगे कि भाई वाह, बिना कहे कम दाम में भी उन्होंने इतना अच्छा केक बना कर दिया, हो सकता है आपके ऑर्डर्स बढ़े। मुझे भी फ्रेंड्स इससे बहुत फायदा होता है। जहाँ डोरेमोन केक गया था ना, पता नहीं कितने बच्चों ने बोला कि मैं अपने बर्थडे में ये बनवाऊंगा वो बनवाऊंगा, क्योंकि कीमत मैंने उसमें पंद्रह सौ रुपए ली केक की, जो डेढ़ के जी केक की होती है, बट कुछ ट्राई करके दिया और यकीन मानिए चार से पांच घंटे में सिर्फ उसके डिजाइन को बनाती रही इस तरीके से, बैठी भी नहीं थी। तो क्यों की मैंने मेहनत इतनी, इसीलिए ना कि आप लोगों को कुछ नया सिखाऊं, जहां वो जा रहा है वहां लोगों को अच्छा लगे, हो सकता है वहां से मेरा काम बढ़े, कहीं यूट्यूब पर कुछ वीडियो चल जाए तो मेरा काम बढ़े। तो ऐसे ही अपने काम को बढ़ाने के लिए ना फ्रेंड्स थोड़ा एफर्ट, थोड़ी मेहनत अपने उसी कम रेट में करनी पड़ती है। यही जिंदगी है, यही होम बेकर का काम है।
तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, मेरी बातों को जरा गौर करके समझने की कोशिश कीजिएगा। और ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर, पसंद आया है या मेरी बात आपको ठीक लगी है, आप सहमत हैं, आप एग्री करते हैं तो इसे लाइक शेयर तभी कीजिएगा, नहीं तो नहीं कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए कल मिलेंगे, bye bye, take care and thanks for watching.